Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। अगर आप अपने gmail account को Permanently डिलीट करना चाहते हैं और आपको ये नहीं पता कि उसे कैसे डिलीट करते हैं, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप अपने gmail account को Permanently डिलीट कैसे कर सकते हैं। मैं आपको लैपटॉप पे सिखाऊंगा, पर आपको अगर मोबाइल से डिलीट करना है तो आप उस पर भी इन्हीं स्टेप्स को फॉलो कर सकते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर चैनल पर न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि मेरी न्यू वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। ओके, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और इसमें यहाँ पे लिखना है W W W dot Gmail dot com, enter करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसी स्क्रीन आ जाएगी। यहाँ पे आपको अपने gmail account से लॉगिन करना है जिसको आप डिलीट करना चाहते हैं। अगर आप मोबाइल से डिलीट करना चाहते हैं तो आपको मोबाइल में अपनी जीमेल के एप्लीकेशन को ओपन करना है और वहाँ पे अपने उस अकाउंट को लॉगिन करना है जिसको आप Permanently डिलीट करना चाहते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पे जो अकाउंट डिलीट करना चाहते हैं वो मैं टाइप कर देता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप अपना पासवर्ड डाल देंगे। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और इस तरह आप अपने gmail account में लॉगिन हो जाएंगे। उसके बाद आपको इसमें सबसे पहले यहाँ टॉप राइट कॉर्नर में आना है और जो ये आपको ब्लू डॉट दिख रहा है इस पे क्लिक करना है। इस पे आपको मैनेज योर गूगल अकाउंट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। इसमें आपको डाटा एंड पर्सनलाइजेशन पे आना है। उसके बाद आपको इसमें स्क्रॉल डाउन करना है नीचे। ठीक है, उसके बाद आपको इस वाले ऑप्शन पे आना है, डाउनलोड, डिलीट और make a plan for your data. इसमें आपको डिलीट ए सर्विस और योर अकाउंट पे क्लिक करना है। उसके बाद हमें यहाँ से अकाउंट डिलीट करना है तो डिलीट योर गूगल अकाउंट पे इस पे क्लिक करना है। उसके बाद ये आपका पासवर्ड मांगेगा, यहाँ पे एक बार पासवर्ड डाल देना है अपना। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
उसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। उसके बाद यहाँ पे दोनों पे चेक कर देना है, I want to permanently delete this Google account, और यहाँ डिलीट पे क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं आपने सक्सेसफुली आपका ये अकाउंट इस तरीके से डिलीट हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि कैसे आप अपने gmail account को Permanently डिलीट कर सकते हैं। अगर मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लिए एक लाइक ज़रूर करें। Thank you.